हेलो गाई चलिए बनाते हैं अज मसाले चिकंदार करी लगडी के चुलिया पर बनाएंगे सबसे पहले प्याज कटवो ले लेंगे उसके बाद डाल देंगे प्याज तलने के लिए और इसे चलाएंगे पूनेंगे वह तब तब पूनेंगे जब तक कि ये लाल ना हो जाए इसका कलर अच्छा ना हो जाए तो वीडियम बने रही हो देखिए ये मेरा प्याज हो चुका था अब लासू और आद्रक और मिर्च का पेश्ट डाल दिये हैं इसके बाद इसमें डाल करके इसको पूनेंगे अब इसको भी अच्छे तरीके से पून लेंगे लागडी का चुला है थोड़ा सा इसमें दुआ आएगा कोई दिकत नहीं है अब चली चिकन दूर है इको बढ़िया से फ्रेज से दूलेना है अब इसको बढ़िया से दूना है और इसको पाने डाल करके अब दूखते हैं फ्रेज से वीडियों बने रही है मसाला तब तक मेरा पुना रहा थां मेरे चिकन दोगे अब इसमरे डालेंगे और इसको चलाएंगे इसको बढ़िया से चलाएंगे तक कि मसाला जो है मिलना है चिकन में अब इसके बाद में फिर से चलाएंगे अब इसको पकाएंगे थोड़ा तक कि अच्छा लगे नवर्क सवाते नुसार डाल देना है जिकन में थोड़ा से पकने के बाद में उसके बाद थाकि इसको ठाकतर के ज़्यादतर पकाना है यह ज्याद बढ़िया सवाद और अच्छा लगेगा कि हल्दी डाल देना है उसके बाद जी रहे है इसारा पॉल्डर में त्यार कर दिया था कर दो कि अर्दी रहे हैं त्यापोर था पॉल्डर कर दो अर्दी जाए रहे हैं तुम कुत हैं नाचा जाताओ और हो नागान को तो इसके बाद पाली तो are you बढ़िया से बूनेंगे इसको अच्छे तरीके से ताकि बहुत ही सवाद बने गई है इसके टके पर मैंने गरम पानी डाल दिया है थोड़ा पानी जापी जोड़ा पड़ेगा तो इसके बात सवाद इसका अच्या और टिस्टी हो जाता है फिर इसको चला देना चे तरीके से अब आने जब पांगी डाला था वह भी मैंने इसमें डाल दिया तो थोड़ा जित्रा जो रहा थे उत्रहीं मैंने डाल दिया यह गरमसाला जिल्वेटे पिस्वा की मगवाया और इसे डाल दिया कि लगड़ी चुले पे बनाके खाने सा सवाधी कुछ लोग जाता है इसलिए लगड़ी प्रिफरी करते हैं जब इचिकेनी मटन बनाते हैं तो यहार हो चुका है सवाधिष्ट बहुत ही अच्छा स्वाधा रहा है इसका से इंट्रेव बहुत ही अच्छा लग रहा है यह रहा है रोटिक साथ में अराम से खा सकते हैं